A very good afternoon to all of you दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Education Key86 में। चैनल पे नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन दबा लीजिएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से आपको पहुंचता रहे। दोस्तों आज के इस वीडियो के माध्यम से हम बात करेंगे इंडियन एयरफोर्स से निकली हुई ऑफिशियल नोटिफिकेशन के बारे में। इसका ये ऑफिशियल वेबसाइट है दोस्तों, AFCAT की तरफ से ये वैकेंसी अपडेट की गई है। यहाँ से आप इसका जो है नोटिफिकेशन डाउनलोड भी करके देख सकते हैं। चलिए मैं आपके लिए इसका नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लिया हूँ। कहाँ से अप्लाई करना है तो करियर वाले सेक्शन पे जाके आप इसका अप्लाई भी कर सकते हैं दोस्तों। लेकिन आपको मैंने लिंक सारे दे, दे रखे हैं डिस्क्रिप्शन में, तो आप वहाँ से क्लिक करके भी जा सकते हैं, डायरेक्टली यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। चलिए मैं आपको सीधे लिए चलता हूँ दोस्तों इसके नोटिफिकेशन पे। तो दोस्तों हम हैं भारतीय वायुसेना यानी कि इंडियन एयरफोर्स के ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे, जो कि ये वैकेंसी अब AFCAT 1/2020 की तरफ से अपडेट की गई है। Air force common admission test को लेकर यहाँ पे 1/2022 का ये नोटिफिकेशन नंबर है, जो कि आपके फ्लाइंग ब्रांच और ग्राउंड ड्यूटी के लिए निकाली गई है, टेक्निकल और नॉन टेक्निकल पोस्ट के लिए। मेल और फीमेल कैंडिडेट दोनों ही आवेदन कर सकते हैं यहाँ पे। और आप सभी को बता दें कि दोस्तों जो यहाँ पे आवेदन करेंगे पीसी और एसएससी पोस्ट के लिए आवेदन यहाँ से मांगे गए हैं। परमानेंट कमीशन और staff short service commission, SSC for the short service commission, ठीक है, और ये परमानेंट कमीशन के लिए आवेदन यहाँ पे मांगे गए हैं। तो ये आप चेक कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको यहाँ पे जो इस वैकेंसी के लिए एक एग्ज़ाम होगा जो कि 12 फरवरी, 13 फरवरी और 14 फरवरी को रखा गया है। तो आप लोगों का ये AFCAT एग्ज़ाम नहीं होगा, इस डेट को होगा। जो भी छात्र यहाँ पे फ्लाइंग और ग्राउंड ड्यूटी के लिए आवेदन करना चाहते हैं पीसी और एसएससी के लिए, तो यहाँ से आवेदन आप ज़रूर कर लीजिएगा। चलिए मैं आपको यहाँ पे थोड़े से एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बता देता हूँ और कितने सीट यहाँ पे दी गई है, अपडेट की गई है। तो देखिए AFCAT की एंट्री जो है यहाँ पे मांगी गई है फ्लाइंग के लिए। तो फ्लाइंग ब्रांच में अगर आप देखें तो एसएससी यानी कि short service commission for the men and women के लिए, तो ये कोर्स नंबर है जिसमें कि आपको एंट्री करना है, ठीक है। और ये है दोस्तों वैकेंसी संख्या 77 है ना, टोटल 77 है। ग्राउंड ड्यूटी की बात करें यहाँ पे जो कि टेक्निकल डिपार्टमेंट में, तो अगर आपका जो डिग्री है वो दोस्तों aeronautical engineering electronics and aeronautical engineering mechanical के लिए है, तो यहाँ से आवेदन कब करेंगे इन सभी के लिए। तो यहाँ पे सीट आपको कितना दिया गया है, तो परमानेंट कमीशन और शॉर्ट सर्विस कमीशन के लिए दोनों दिया गया है। परमानेंट कमीशन में सिर्फ मेल के लिए कैंडिडेट के लिए है, और एसएससी यानी कि शॉर्ट सर्विस कमीशन में मेल और फीमेल दोनों के लिए है। तो ये उनके लिए आपका जो है कोर्स नंबर अपडेट किया गया है। अच्छा, यहाँ पे जो सीटों की संख्या है परमानेंट कमीशन में 19 है और यहाँ पे 76 है। किसके लिए भाई, तो एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग के लिए या एरोनॉटिकल इंजीनियर इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए, ठीक है। और ये हम मैकेनिकल के लिए है भाई, ध्यान दीजिएगा, 7 है आपका परमानेंट कमीशन के लिए और शॉर्ट सर्विस कमीशन में 27 पोस्ट है। अच्छा, यहाँ पे अगर हम बात कर ले नॉन टेक्निकल पोस्ट के लिए, तो एडमिनिस्ट्रेटर, एडमिनिस्ट्रेशन एंड एजुकेशन को लेकर यहाँ वैकेंसी निकाली गई है।
इसके लिए अगर हम बात करें दोस्तों तो जो एडमिन में वैकेंसी पोस्ट है दस है आपका परमानेंट कमीशन में, और शॉर्ट सर्विस कमीशन में इकतालीस है दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों अगर हम बात करें एक और पोस्ट की जो कि एल जी एस यहाँ पे बताया जा रहा है, ठीक है, तो इसमें आपका परमानेंट कमीशन में आठ पोस्ट है और एस एस सी यानी कि शॉर्ट सर्विस कमीशन में इकतीस पोस्ट है। यहाँ पे ए सी सी टी के लिए भी यहाँ पे वैकेंसी है दोस्तों, जो कि यहाँ पे मांगा गया है। पर पर्सनल कमीशन में, परमानेंट कमीशन में चार पोस्ट है और एसएससी में यहाँ पे शॉर्ट सर्विस कमीशन में सत्रह पोस्ट है, ठीक है। ये उसका जो नंबर है, कोर्स नंबर, ये अपडेट किया गया है। दोस्तों अगर हम बात कर ले एनसीसी की स्पेशल एंट्री की लेकर, तो यहाँ पे फ्लाइंग के लिए वैकेंसी है दोस्तों, जिसमें कि ten percent seat out of C D S C vacancies को से लिया जाएगा और टेन परसेंट दोस्तों सीट यहाँ पे AFCAT के द्वारा लिया जाएगा, जो कि आपका शॉर्ट सर्विस कमीशन के लिए ही होगा ये, ठीक है। तो ये एक अपडेट है। ओके, अब आगे चलते हैं दोस्तों, यहाँ पे बात करते हैं कुछ अपडेट की। दोस्तों there is no intake conduct for the education metrology branches for the AFCAT one twenty twenty two course commissioning the for the January 2023 के लिए। तो ये कमीशनिंग जो किया जा रहा है दोस्तों 2023 में आपकी ज्वाइनिंग फाइनली हो जाएगी, मतलब आपकी ट्रेनिंग वगैरह देकर, है ना, तो इसको मैं ध्यान रखिएगा। टाइप ऑफ कमीशन के बारे में यहाँ पे अपडेट किया गया है, जैसे कि परमानेंट कमीशन की बात करें ये मेल के लिए, तो candidate join as a permanent commission officer would counting continue to the serve till the age of the superannuation in their respective branch as their rank. या ये तब तक इनकी जॉब रहेगी, यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे जब तक इनका प्रमोशन होता रहेगा और ये परमानेंट कमीशन में ऑफिसर की तौर पे इनका सिलेक्शन किया जाएगा। शॉर्ट सर्विस कमीशन में मेल और फीमेल दोनों को ही यहाँ पे आवेदन करने को मौका दिया गया है। कुछ नॉन एक्सटेंडेबल पोस्ट हैं, जैसे कि फ्लाइंग ब्रांच में है, मेल और फीमेल दोनों के लिए है, जो कि एसएससी यानी कि शॉर्ट सर्विस कमीशन ऑफिसर्स के तहत यहाँ पे इनका रिक्रूटमेंट होगा, जो कि चौदह साल के लिए इनका रिक्रूटमेंट यहाँ किया जाएगा। ये शायद यहाँ पे आपका परमानेंट है, ठीक है, इसलिए आपको साठ साल से ज़्यादा की नौकरी हो सकती है, मतलब साठ साल तक एटलीस्ट जो होती है भारत सरकार की नौकरियाँ उनके तहत है। बट ये चौदह साल तक की है शॉर्ट सर्विस कमीशन में आपकी नौकरियाँ। ग्राउंड ड्यूटी जो है कि टेक्निकल और नॉन टेक्निकल पोस्ट के लिए निकलती है, यहाँ पे टेन ईयर के लिए है दोस्तों, ध्यान में रखिएगा, और चार साल का आप एक्सटेंड एक्सटेंशन ले सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो ये सारा डिटेल है यहाँ पे इस जॉब वैकेंसी के लिए। एलिजिबिलिटी कंडीशन में अगर हम बात करें तो इंडियन आपका नेशनलिटी होना चाहिए, 1955 एक्ट के तहत यहाँ पे आप भारत के नागरिक हैं। दोस्तों एज क्राइटेरिया की बात करें तो 20 से लेकर 24 साल तक का एज क्राइटेरिया होना चाहिए। 1 जनवरी 2023 तक का यहाँ पे कैलकुलेशन किया जाएगा। 2 जनवरी उन्नीस से लेकर 1 जनवरी 2003 के बीच में आपका जो है डेट बॉर्न होना चाहिए, इस बात को ध्यान में रखिएगा, ठीक है। ये ये एक अपडेट है यहाँ से आपके एज को लेकर। ओके दोस्तों, जो ग्राउंड ड्यूटी के लिए आवेदन करेंगे टेक्निकल और नॉन टेक्निकल पोस्ट के लिए, वो 20 से लेकर 26 साल तक का एज क्राइटेरिया में यहाँ आवेदन करेंगे। उन्नीस सौ सत्तानवे से लेकर 2003 तक के बीच का आपका एज क्राइटेरिया होना चाहिए। मैरिटल स्टेटस दोस्तों, candidate below 25 year age must unmarried, मतलब कि आप 25 ईयर से कम से हैं तो आप अनमैरिड होना ज़रूरी है आपके लिए, ठीक है। और जो भी छात्राएं हैं यहाँ पे, यहाँ पे जो कि विडोज़ हैं या फिर विंडोज़ हैं, जो कि जिनकी पत्नियां मर चुकी हैं, जिनके पति मर चुके हैं या डाइवोर्सी हैं, तो विथ और विदाउट इनकम्बेंशन, कुछ यहाँ पे आपके सिलेक्शन प्रोसीजर में कुछ क्लाउज दिए गए हैं जो कि आपका होना चाहिए 25 साल से आपका एज एक्सीड नहीं करना चाहिए, ठीक है, ध्यान रखिएगा, not exceed below 25 year age also not eligible होंगे यहाँ पे, ठीक है। तो ये हो गया उनके लिए भाई, ये ध्यान रखिएगा। तो ये एज क्राइटेरिया का मैटर है यहाँ पे, और शादीशुदा वालों के लिए मैटर है, इस बात का ध्यान रखिएगा। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में बात करें तो फ्लाइंग ब्रांच के लिए दोस्तों यहाँ पे मिनिमम 50% का मार्क्स आपका होना चाहिए मैथ और फिजिक्स में 10+2 में। ग्रेजुएशन के लिए अगर बात करें दोस्तों यहाँ पे तो मिनिमम 3 साल का ग्रेजुएशन आपका होना चाहिए किसी भी डिसिप्लिन में 60% एग्रीगेट के साथ। बी बी टेक आपने कर रखा है तो 4 साल का आपका कोर्स होना चाहिए, 60% मार्क्स आपका होना चाहिए। Candidate who have the clear section A और B examination associate membership institute of the engineering in India और aeronautical society in India from the recognised university the 60% marks equivalent आपका होना ज़रूरी है दोस्तों यहाँ पे, मतलब कि अगर आप ये ए और बी दोनों फॉलो करते हैं तो ठीक है। तो ये सारा डिटेल है आपको। और ग्राउंड ड्यूटी टेक्निकल को लेकर यहाँ पे 50% में एरोनॉटिकल इलेक्ट्रिकल वाले इलेक्ट्रॉनिक्स वाले छात्रों के लिए और 10+2 में आपका 50% मार्क्स होना चाहिए फिजिक्स और मैथ में ही, ये ध्यान रखेंगे। और अगर आपने इंजीनियरिंग किया है तो 60% मार्क्स उसमें होना चाहिए। और ये जो एरोनॉटिकल इंजीनियर्स में रिलेटेड जो भी डिसिप्लिन में कोर्सेज है, ये सभी छात्र इधर आवेदन कर सकते हैं, है ना, इन सभी डिसिप्लिन से जुड़े हुए छात्र, ठीक है। चलिए, तो ये और, और आगे भी है, देख सकते हैं इन सभी, अगर आपने डिसिप्लिन में अपना इंजीनियरिंग किया है 60% है तो आप इधर आवेदन ज़रूर कीजिएगा। ओके, ये सारा डिटेल है दोस्तों मैकेनिकल के लिए, तो मैकेनिकल वाले छात्रों का डिसिप्लिन देख लीजिएगा। और ground duty non technical branch के लिए भी यहाँ पे है कुछ अपडेट। 10+2 आपका पास होना चाहिए भाई नॉन टेक्निकल में, अकाउंट ब्रांचेज में अगर आप हैं, ठीक है, तो यहाँ पे 10+2 आपका पास होना चाहिए 60% के साथ, ये भी ध्यान रखिएगा।
ठीक है, ये सारे अपडेटेड है, मतलब सिक्सटी फिफ्टी फाइव के बीच में आपका डिग्री है तो आप इन सभी के लिए आवेदन कर सकते हैं। फिजिकल स्टैंडर्ड्स भी यहाँ पे मांगे गए हैं, जो कि आप अपेंडिक्स जो ए में है देख सकते हैं। अब आवेदन कैसे करना है फॉर्म का यह ध्यान दीजिएगा। तो ए आई ए एफ यानी कि इंडियन एयरफोर्स की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएंगे आप, यहाँ से करियर वाले सेक्शन पे क्लिक कीजिएगा, आपको सीधे इस अप्लाई करने वाले पेज पे पहुँचा दिया जाएगा। दोस्तों ये पैरान में आपको दिया गया है कि कैसे कैसे आपको यहाँ पे फॉर्म को आवेदन करना है। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, लॉगिन करना है। लॉगिन नहीं है तो रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा, या अगर आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं है तो फिर उसके बाद लॉगिन आईडी से लॉगिन कर लीजिएगा। सक्सेसफुली रजिस्ट्रेशन होने के बाद आपको लॉगिन करना होगा और अपने जो भी पासवर्ड है उसमें एक नया पासवर्ड डाल के रीसेट करके नया पासवर्ड बनाना होगा। और सिलेक्शन ऑफ एंट्री AFCAT के या NCC special entry for flying branch के लिए आप आवेदन करेंगे तो उसका इंस्ट्रक्शन जरूर पढ़ लीजिएगा। एक्नॉलेजमेंट जो दिया गया है उसके बारे में भी आपको जरूर पढ़ना है, ठीक है। तो आप इसके लिए फॉर्म भर सकते हैं। यहाँ से फॉर्म भरने के बाद दोस्तों आपको जो भी एक्नॉलेजमेंट मिलेगा उसको ध्यान में रखना है, इंस्ट्रक्शन पढ़ना है। यहाँ पे चेक बॉक्स पे क्लिक करते हुए एप्लीकेशन फॉर्म को फ्लाइंग के लिए आप आवेदन करेंगे। सेव एंड नेक्स्ट कंटिन्यू पे क्लिक कर लीजिएगा, आवेदन आपका भरा जाएगा। नाम, father name, mother name, date of birth, gender, Aadhaar card वगैरह सही से डाल लीजिएगा वहाँ पे जो भी अपडेट आपसे मांगे गए हैं, ठीक है। क्वालिफिकेशन डिटेल मांगे जाएंगे, कोर्स प्रेफरेंस पूछा जाएगा आपसे, कम्युनिकेशन डिटेल मांगे जाएंगे आप लोगों से, अपलोड डॉक्यूमेंट्स करने को बोला जाएगा कि आपने अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड कीजिए, जिसमें कि फ़ोटो, सिग्नेचर, थंब इंप्रेशन वगैरह मांगा जाएगा, जिसका साइज कुछ इस तरह से यहाँ पे दिया गया है। Then आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करके पेमेंट कर देना होगा यहाँ पे। ओके, तो ये काम आपको तीस, इकतीस दिसंबर से पहले कर लेना है। लास्ट डेट है आपका इकतीस दिसंबर, ध्यान में रखेंगे, ठीक है। और अट्ठाईस जनवरी दोस्तों AFCAT कैंडिडेट जो है यहाँ पे अट्ठाईस जनवरी दो हज़ार बाईस तक अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे लिंक आपको प्रोवाइड किया जाएगा, वेबसाइट पे विजिट करते रहेंगे। तो ये सारा डिटेल था मित्रों, जो कि आवेदन करने से लेकर यहाँ पे फॉर्म को भरने से लेकर मैंने सारा डिटेल आपको यहाँ से बता दिया है। फिर भी आपके कोई डाउट्स रह जाते हैं तो आप यहाँ से पूरा नोटिफिकेशन को मैं शेयर कर दूंगा टेलीग्राम पे, Education Key86 का टेलीग्राम डाउनलोड कर लीजिएगा, वहाँ से जाके आप इसके बारे में सारा डिटेल पढ़ के फिर आवेदन कीजिएगा अगर आप इसके लिए इच्छुक उम्मीदवार हैं तो, ठीक है। तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। ये सिलेबस का पैटर्न पूरा दिया हुआ है इसमें, ठीक है। तो ये सारा पढ़ लीजिएगा पूरा, सोलह सत्रह पेज यहाँ पे है, अठारह मतलब ज़्यादा भी पेज हो सकते हैं, ठीक है। तो इसको पढ़िएगा पूरा स्टेप बाय स्टेप, सारी डिटेल यहाँ पे सारा डिटेल आपको मिल जाएगा, ठीक है। कैसा क्या ट्रेनिंग है, क्या आपका जॉब प्रोफाइल होगा, सिलेबस क्या होगा, एग्ज़ाम पैटर्न कैसा है, ये सारा डिटेल जो है आपको यहाँ से दिया गया हर एक जॉब अपडेट के लिए, ठीक है। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखेंगे अपना और अपने परिवार का, ठीक है। धन्यवाद।